Mowers का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Mowers जो है वो मोवर का प्लूरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा मोवर को हम Mowers कहते हैं। और मोवर का अर्थ होता है घास लावक यंत्र, घास कर्तक या घास काटने का यंत्र, यानी कि घास काटने की जो मशीन होती है या घास काटने वाले को हम मोवर कहते हैं। एक से ज़्यादा को Mowers कहा जाता है। इस एग्जाम्पल सेंटेंस से इसको और अच्छे से समझ लेते हैं। The lawn looks well manicured thanks to the mowers, यानी कि जो लॉन है वो बड़ा अच्छा दिख रहा है, साफ सुथरा दिख रहा है और जो घास काटने वाले यंत्र हैं उनका धन्यवाद।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।